प्रणाम। आज के समय में दो चीज़ें, ध्यान प्राणायाम और दूसरा जिम, ये बहुत ज़्यादा प्रचलित हैं। और जिम जाने से हमको बहुत सीमित लाभ मिलता है, हमारी सिर्फ मांसपेशियां ही बनती हैं और हम जिम जब तक करते रहते हैं तब तक हमको लाभ मिलता है। और जब हम जिम छोड़ते हैं एक उम्र के बाद, हमारा शरीर बहुत तेज़ी से डाउन होता है, हमारी हड्डियां दर्द करने लगती हैं। लेकिन जो व्यक्ति ध्यान प्राणायाम करता हो उसको कभी कोई बीमारी नहीं सताती। जो व्यक्ति ध्यान प्राणायाम करता हो उसका शारीरिक, मानसिक और बौद्धिक स्तर, आध्यात्मिक स्तर बहुत अच्छा होता है और उसकी ज़िंदगी में आँखों की ज्योति भी बहुत अच्छी रहती है। और मानव जाति के कल्याण के लिए ध्यान प्राणायाम बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन जिम जाने से हमारा सिर्फ एक खास अंग ही स्ट्रांग होता है और योग से हमारा संपूर्ण शरीर स्ट्रांग होता है। आपने देखा होगा कि जिम जाने से शरीर बड़ा बलिष्ठ होता है, लेकिन जो लोग प्राणायाम करते हों, ध्यान करते हों, उनका शरीर बहुत स्ट्रांग रहता है, उनके अंदर स्टेमिना बहुत अच्छी होती है और यह स्टेमिना परमानेंट रहती है। उनके शरीर की ओज शक्ति बहुत तेज़ी से डेवलप होती है। जो कुछ खाते पीते हैं उनको शरीर में लगता है, लेकिन जिम जाने वाला व्यक्ति कुछ ना कुछ बीमारी से ग्रसित रहता है और ख़ास तौर से जो जिम प्रोडक्ट का सेवन करते हो उनको लॉन्ग टाइम में बहुत नुकसान होता है। और जो व्यक्ति नियमित रूप से ध्यान प्राणायाम करता हो, कुछ बीमारी उसकी बहुत तेज़ी से जाने लगती है। बहुत से लोग प्राणायाम करते हैं तो आप देखेंगे उनको ब्रीथिंग प्रॉब्लम, अस्थमेटिक प्रॉब्लम, उसमें बहुत लाभ मिलता है। साथ ही साथ जो लोग भोजन के पश्चात वज्रासन करते हों, वज्रासन जैसे हमारे मोमडन्स भाई पैर मोड़ करके नमाज पढ़ते हैं, उसको कहते हैं वज्रासन। यदि हम भोजन के बाद 20 मिनट वज्रासन कर लें तो कभी भी हमारा पाचन तंत्र कमज़ोर नहीं होगा, हमारा पाचन तंत्र बहुत स्ट्रांग होगा, हमारी मल क्रिया बहुत अच्छी होगी और हमको कभी भी कोई पेट की समस्या नहीं सताएगी। आयुर्वेद में कहा भी है, सर्वे रोग मलाशरा, सब बीमारियों की जड़ पेट है। और जो व्यक्ति प्राणायाम करता हो उसको कभी इस प्रकार की कोई समस्या नहीं सताती। प्राणायाम करने से श्वास, दमा, साइनस, पुराने से पुराना नज़ला, जुकाम, फेफड़ों की जो कमज़ोर हो जाते हैं उनमें प्राणवायु के संचार होने से उनको बहुत लाभ मिलता है। आपने देखा होगा बहुत से लोग प्राणायाम तो करते हैं, लेकिन यदि हमको दही जमानी है तो बर्तन बिल्कुल साफ चाहिए। बर्तन यदि गंदा होगा तो हमारी दही नहीं जमेगी और साथ ही साथ हमारे दूध का भी नुकसान होगा, हमारी मेहनत व्यर्थ जाएगी। इसी प्रकार जब हम प्राणायाम करते हैं तो हमको स्वच्छ और साफ हवादार कमरा चाहिए। बहुत से लोग पार्क में जो प्राणायाम करते हैं और वहाँ पार्क के आसपास बहुत ज़्यादा पोल्यूशन हो तो उनको लाभ की बजाय हानि होती है। आपने देखा होगा कि गंगा के किनारे <clears throat> जब वेपर्स उठती हैं तो वो लोग प्राणायाम करते हैं, तो कोहरे की जो नमी है वह हमको बहुत नुकसान देती है। लंग्स के अंदर जा कर के वो एब्जॉर्ब नहीं होती। हमको ऐसी जगह से प्राणायाम करने से बचना चाहिए। ध्यान से, प्राणायाम से हमारा मानसिक स्तर बहुत स्ट्रांग होता है और जो जिम जाते हैं उनका मानसिक स्तर स्ट्रांग इस कारण से नहीं होता। जब हमारा मानसिक स्तर बहुत अच्छा होगा तो हमको नींद बहुत अच्छी आती है, हमारी एकाग्रता बहुत अच्छी बनती है और साथ ही साथ हमारा जो सोचने और समझने का नज़रिया है उसमें भी हमको बहुत लाभ मिलता है। प्राणायाम करने से हमेशा बीपी, कोलेस्ट्रॉल इनकी संभावना तो बिल्कुल नॉर्मल रहती ही है, हमको सताती नहीं, और साथ ही साथ जो लोग डायबिटिक हैं उनको भी बहुत लाभ मिलता है। और रिसर्च में ये पाया भी गया है कि जो लोग नियमित रूप से प्राणायाम करते हैं उनको ऑस्टियोआर्थराइटिस, बैक पेन या शरीर में किसी भी प्रकार का पेन हो उससे निजात मिलने लगती है। आपने देखा होगा बहुत से लोग माइग्रेन से बहुत पीड़ित होते हैं, सिर का दर्द बहुत होता है और धीरे धीरे एनाल्जेसिक दवाई खाने के कारण उनको बाद में अल्सर भी बन जाते हैं। तो हम यदि नियमित रूप से प्राणायाम कर सक करते हैं तो आप देखेंगे कि इस प्रकार की हमको बीमारियों से तो निजात मिलती ही है, साथ ही साथ हमारी इम्यूनिटी पावर बढ़ती है। और जीवन को बेहतर बनाने के लिए हमको ध्यान प्राणायाम दिन में थोड़ा समय निकालकर अवश्य करना चाहिए। यह दुनिया के लिए बहुत ज़्यादा अनमोल चीज़ है जो हमारे पुरखों ने, ऋषि मुनियों ने बहुत सहेज के रखा था हमारे लिए, हमको उसका लाभ उठाना चाहिए। दोस्तों, हम आपको नित नई जानकारियाँ देते ही हैं और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा हमारा YouTube चैनल Adarsh Ayurvedic उसको ज़रूर फॉलो करें और सब्सक्राइब करें, उसका बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। दूसरे सोशल मीडिया जो है Adarsh Ayurvedic Pharmacy के नाम से लिंक्डइन, ट्विटर, फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पर उपलब्ध हैं, आप उनको भी ज़रूर फॉलो करें। मैं ऑनलाइन, ऑफलाइन हर समय आपके लिए उपलब्ध हूँ। निःशुल्क परामर्श के लिए आप कभी भी मुझसे संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।